आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे हिंदी का चैप्टर और इस चैप्टर का नाम है पुरुसकार पुरुसकार यानि की प्राइज ठीक है तो इस स्टोरी को हम लोग लाइन बाइन पढ़ेंगे और बहुत मज़े से समझेंगे पुरुसकार पुरुसकार प्रसाज जी की हिंदी साहित्य की सर्वस्रेस्ट कहानियों में गिने जाती है यह मानवी प्रेम से उपर उटकर रास्ट प्रेम की उचाईयों को छोने वाली अमर कता है कहानी की नाईका किसी भी मुल पर अपने राज्य की धर्ती पर किसी दोसरे का अधिकार नहीं देख सकती अंत में वह अपने प्रेम का बलिदान कर देती है और अपने लिए पुरुसकार में मृत्युदंड मांगती है आकाश में काले काले बादल घुमड रहे थे परवतमाला के अंचल में समतल भूमी से मिटी की गंध उट रही थी रथो, हाथियों और भीड के मध्य महराज की सवारी बढ़ रही थी बाजे बजने लगे और कुमारियों ने फूलों की वर्सा की कोशल का यह उत्सव प्रसिद्ध था एक दिन के लिए महराज की स्यान बन इंदर देव की पूजा कर हल जो उत्ते थे दूसरे राज्यों के युवक राजकुमार की भी उत्सव में भाग लेते थे इस बार मगद का राजकुमार अरुन भी अपने रत पर बैठ देख रहा था बीजो का थाल लिए खेद की स्वामिनी कुमारी मधुलिका महराज के साथ थी सब लोग महराज का हल चलाना देख रहे थे और राजकुमार अरून मधुलिका को भोला सौंदर्य महराज पर निछावर कर स्वर्ण मुद्राएं बिखेर दी गई मधुलिका ने कहा देव मेरे पिता महों की भूमी बेचने मेरे लिए अपराद है वृद मंत्री ने कहा अबोध कर रही है राजा की कृपा का तिरसकार महराज के संकेत पर मंत्री ने कहा देव वारनसी के युद्ध के वीर सिंग मित्र की या एकमात्र कन्या मधुलिका है नियम के अनुसार हम इसे भूमी का चौगुना मुल दे रहे हैं राजकुमार चुप रहे है सभा विसर्जित हुई सब अपने अपने सिविर को लोट गए मधुलिका व्रिच की चाया में अन्मनी सी चुप बैठी रही है व्रिच यानि की किसी मलब बड़ा पेड ठीक है उसकी चाया में उसके नीचे रात्री उत्सब में अरून ने भाग ना लिया उनकी आँखों में नीन न थी अरून ने देखा रक्षक सो रही है वो उस व्रिच के नीचे जा पौचे जहां मधुलिका निद्र का सुख ले रही थी तो मधुलिका जो थी वो उस बड़ी से पेड के नीचे ही सो गई थी कौन मधुलिका ने चौक कर पूछा देवी मैं मगद का राजकुमार मैं तुमारे अनुग्रह का प्राथी हूँ मेरा हिरदय तुमारी छवी का दास बन गया है मैं कौसल नरेश से तुमारी भूमी तुमें दिलवा दूँगा नहीं मैं रास्ट नियम नहीं बदलना चाहती चाहे मुझे कितना ही दुख हो मधुलिका उठकर चल दी राजकुमार लोट गया मधुलिका ने राजा का अनुग्रह नहीं लिया वह दूसरों के खेतों में काम करने करती और कटूर परिश्रम के बदले जो सुखा अन्न मिलता उसे खाकर अपनी जोपड़ी में पड़ी रहती आसपास के किसान उसका आदर करते इस तरह दीन, सप्ता, महिने और वर्ड्स बीतने लगे मधुलिका बीते चनों को याद कर रही थी अत्यादीक गरीबी ने उसे और अधीन कर दिया था बाहर वर्षा ने भीज़न रूपधारन कर लिया गड़गडाहट बढ़ने लगे मधुलिका अपनी तूटी फूटी जोपड़ी में काप रूठी सहसा बाहर कुछ सब्द हुआ कौन है यहाँ पाथिक को आस्चर चाहिए मधुलिका ने डंडियों से बना द्वार खोल दिया बिजली चमक उठी उसने देखा एक पुरूस गोडे पर सवार है वो चिला उठी राजकुमार मधुलिका आस्चर से यूवक ने का तुमारी यह दर्शा मधुलिका बोल उठी और आज आपकी यह हालत मैं मगद का विद्रोही निकाला गया राजकुमार कौसल में जिविका खोजने आया हूँ स्वागत है सीत काल की कोहरे में घिरी चांदी में बैठे अरून और मधुलिका परस पर बाते कर रहे थे इतनी गरीबी में इतने सैनिक साथ रखने की क्या हवशकता है मैं अपने बहुबल से नया राज्य बनाऊंगा ओ तो तुम्हारा उत्सा कम नहीं हुआ तुम्हारी इक्छा हो तो मैं प्रानों की बाजी लगा कर तुम्हें कौशल का सिंगाशन पर अपनी राणी के रूप में बैठा दू मधुलिका काप उठी क्यों यह सत्य है मधुलिका कौशल नरेश तुम्हारे लिए चिंतित है वे तुम्हारी प्रात्ना और स्विकार नहीं करेंगे कौसल के सेनापती अधिकान सैनिक लेकर दास्यों नास के लिए बहुत दूर गए हुए है अरून ने समझाया जो कहोगे वही करूँगा मधुलिका ने कहा कौसल नरेश के दर्वार में आकर मधुलिका बोली देव तीन बरस हुए मेरी भूमी ले ली गई थी ओ तो कितना मुल हो तो उसका मुल मांगने आई हो नहीं नहीं दक्षनी नाले के समीप उतनी ही जंगली भूमी दे दें मैं अपनी खेती वही करूँगी बढ़ खाबढ़ है पर दुर्ग के समीप होने से सैनिक महत्व रखती है तो मैं लौट जाओ सिंग मित्र की कन्या तुम नरास नहीं लौटोगी मैं मंतरी को पत्र देने के आदर्श देता हूँ जै हो देव कहती हुए मधुलिका राजमंदिर से बाहर आई दुर्ग के दक्षिन नाले पर जाडिया काट कर मधुलिका का खेत बन रहा था अरून के आदमी वहा स्वतंत्र गूम रहे थे एक दिन अरून ने कहा आज रात के तीसरे पहर मेरी विजय यात्रा होगी मैं मगत का राजा बनूगा आज रात जोपडी में बिताओ कल से तो राजमंदिर में तुम्हारा निवास होगा मधुलिका उठ खड़ी हुई जोपडी की ओर बढ़ती हुई वह सोचने लगी मगत कौसल का सत्रू है सत्रू का विजय नरेश ने क्या कहा था वह वीर सिंग मित्र की कन्या है नहीं नहीं वह पुकार उठी रात का पहला पहर बीच चुका था वह राह पर खड़ी थी लगबग सो अस्वा रोही चले आ रहे थे अस्वा रोही मतलब होता है वैसे लोग जो घोड़े पे तो घोड़े पे जो सैनिक थे वो आ रहे थे आगे आगे सेना पती थे वह बोले कौन है तू मैं अपरादी हूँ मुझे पकड़ लो क्या है साब साब बता आज रात स्रावस्ती दुर्ग पर दक्षिनी नाले के पास से आक्रमन होगा कीला सत्रू के हाथ होगा क्या कह रही है तू सेना पती ने चौक कर कहा मैं सत्त कह रही हूँ सिग्र चलो सेना पती ने अस्ति सैनिक को दक्षिन नाले की ओर बढ़ने की आग्या दी और मधुलिका के साथ लेकर स्वै दुर्ग की ओर बढ़ गए अस्वारोहियों को आते देख प्रहरी चौंक गए उन्होंने सेनापती को पहचाना स्रवस्ती दुर्ग का द्वार खोला सेनापती ने पूछा दुर्ग में कितने सैनिक होंगे सेनापती की जै हो दो सौ बीना आवाज किये उन्हें दुर्ग के दक्षिन नाले की ओर ले चलो सेनापती ने मधुलिका को पीछे आने का संकेत दिखिया और राजमंदिर की ओर बढ़े महराज के पास जाकर बोले छमा हो देव इसी स्त्री के कारण मुझे इस समय यहां आना पड़ा महराज ने कहा सिंग मित्र के कन्या तुम्हे तो दक्षिन नाले के समीब भूमी दे दी गई थी देव किसी गुप्त सत्रू ने आजरात दुर्ग पर अधिकार करने का प्रवंद किया है इस स्त्री ने यह संदेज दिया है महराज ने पूछा मदुलिका क्या यह सच है हाँ महराज वह बोली तुमने यह सुचना देकर पुरुसकार का काम किया है महराज ने कहा राजकुमार अरून अपने साथियों के साथ पकड़ा गया बंदी अरून को देखते ही जनता रोन से चिलाई प्रान दंड प्रान दंड राजा ने सहमती दी मदुलिका बुलाई गई तुम्हें जो पुरुषकार लेना है मांग लो वह चुप रही राजा ने कहा मेरी अपनी जितनी खेती है मैं सब तुम्हें देता हूँ मदुलिका ने बंदी अरून की ओर देखा और कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए अरून हस पड़ा राजा ने कहा नहीं मैं तुम्हें अवश्च दूँगा मांगो लो तो मुझे भी प्रान डंड मिले कहती हुई वह बंदी अरून के पास जाखड़ी हुई तो ये था पूरा एक स्टोरी और ये काफी इंट्रेस्टिंग और बहुत कुछ सेखने वाले स्टोरी थी है I hope आपको भी ये स्टोरी पसंद आया होगा मैं मिलता हूँ आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में एक नए स्टोरी के साथ ठीक है Thank you so much for watching this video